Hello friends, welcome back to our YouTube channel. अभी हम लोग यहाँ पे Reliance Industries लिमिटेड के एनालिसिस करेंगे और यहाँ पे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीक में प्लस मंडे के सेशन में किस तरीके से अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स एंड टारगेट हम लोगों को दिखाएगा, इसका प्राइस एक्शन पैटर्न किस तरीके से रहने वाला है। तो फिलहाल जो स्थिति है वीकली टाइम फ्रेम पे अपने चार्ट लगा रखे हैं हम लोगों ने और अगर अभी हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक अच्छा खासा मूवमेंट के बाद अगर आप नोट कर रहे होंगे तो एक गिरा रुकावट हम लोग को यहाँ पे नज़र आ रहा है। एक बड़े कैंडल के बाद एक रुकावट नज़र आ रहा है। आज का वीक खत्म हो चुका है, तो मैंने लास्ट वीक अभी जो वेडनेसडे को वीडियो डाला तो उसमें बताया था अगर क्लोजिंग हम लोग को नीचे मिलती है तो हो सकता है एक दो वीक बाद यहाँ पे ऊपर की ओर निकले, या फिर अगर ऊपर मिलेगी तो हम लोग यहाँ पे ऊपर की ओर का लेवल देख पाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो क्लोजिंग हुई है 2640 के आसपास हो रखी है। देखेंगे उसको 2640 को टच करने के बाद 2650 के आसपास जाके इसने क्लोजिंग दिया है। तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर सेटअप बना हुआ है। इसको मैं अच्छा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ से नीचे बहुत ज़्यादा नीचे जाने की प्रोबेबिलिटी मुझे कम नज़र आ रही है। हो सकता है हॉल्ट करे यहाँ पे, ठीक है। हॉल्ट करने का मतलब यहाँ पे हो सकता है थोड़ा ऊपर नीचे इस तरीके से हो, या फिर हो सकता है यहाँ पे एक दो और कैंडल बनाए, लेकिन बहुत ज़्यादा मोमेंटम किसी भी ओर मुझे नज़र नहीं आ रहा है। ऊपर की ओर मोमेंटम कब नज़र आएगा? जब नेक्स्ट वीक में ये क्लोजिंग कहीं यहाँ पे दे दे या फिर इन लेवल्स के आसपास दे दे। अगर इस तरीके से ये क्लोजिंग यहाँ पे देता है तो हम लोग एक अच्छा खासा ऊपर की ओर एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं, ठीक है। और नीचे की ओर अगर किसी भी कंडीशन में ये 2500 का लेवल मान लो ब्रेक कर देता है, देखिए अभी बहुत ऊपर है, 150 पॉइंट्स ऊपर है, तो यही बात करना तो थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन इन केस एनी केस अगर ये 2500 के नीचे निकलेगा तो बहुत तेज़ी से नीचे जाएगा, क्योंकि इतना जो सेलिंग प्रेशर रहेगा तो ये सीधे सीधे 2350 के आसपास जाएगा। अगर ऐसा कोई भी कंडीशन होता है तो बहुत तेज़ी से नीचे की ओर गिर सकता है। ऐसे केस में हमें कोई पोजीशन बनाने से बचना है। लेकिन अभी बहुत ज़्यादा स्पेस है चूँकि, तो वीकली टाइम फ्रेम पे तो मुझे ज़्यादा कुछ नहीं दिख रहा है। नीचे की ओर ये सारे सपोर्ट्स हैं जो कि अभी हम लोग डेली टाइम फ्रेम पे चल के देखने वाले हैं। ऊपर की ओर रेजिस्टेंस है, तो ऊपर की ओर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्लोजिंग कहीं यहाँ पे मिले और हो सकता है एक दो वीक फिर ये बाद ऊपर की ओर निकले, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट कहीं ना कहीं मोमेंटम कर चुका है तो थोड़ा हॉल्ट कर सकता है। और यहाँ पे रिलायंस के शेयर के साथ भी ऐसा ही है। तो हमने जैसा बात किया था, इस कैंडल के यहाँ पे क्लोजिंग होने के बाद ये नीचे आया, ठीक है, और इसका लो ब्रेक करने के बाद इस कैंडल को अभी देखेंगे ये किस तरह का कैंडल दिख रहा है। इनसाइड कैंडल नहीं है क्योंकि इस कैंडल का जो लो है इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया, लेकिन इनसाइड कैंडल टाइप ही यहाँ पे कैंडल बना हुआ है, है ना। तो इनसाइड कैंडल टाइप ही यहाँ पे ये कैंडल बना हुआ है। तो यहाँ पे इस तरीके से देख रहे हैं, हो सकता है इस तरीके से प्राइस एक्शन बने और ये नीचे की ओर गिरे, ठीक है। अगर नीचे की ओर गिरता है तो नेक्स्ट जो सपोर्ट हमारे पास होना चाहिए वो लगभग लगभग 2620 के आसपास है। आप सभी को दिख रहा होगा राइट। एंड दूसरा और जो नीचे के लिए मुझे लगता है इस सपोर्ट के नीचे शेयर को नहीं जाना चाहिए, वो है लगभग लगभग 2580 डेली टाइम फ्रेम की मैं बात कर रहा हूँ। 2580 से लेके 2590 के नीचे ये नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर इसके नीचे जाता है तो फिर वही 2540 अपना जो नीचे वाले लेवल थे 2520, ये सारे लेवल्स को ये फिर रिटेस्ट कर सकता है, जिसकी हाई प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी। लेकिन अगर, अगर आप एक चीज़ नोट करेंगे तो पिछले 3 दिन और एक ग्रीन कैंडल बनने के बाद 2 दिन, तो पिछले 6 दिनों में यहाँ पे 5 नेगेटिव कैंडल बन चुके हैं और ये यहाँ पे सिर्फ बायर्स यहाँ पे एक बार ट्राई किए हैं। अभी जिस लेवल पे ये रुका हुआ है, आप चीज़ एक नोट करेंगे, ये भी एक सपोर्ट लेवल है, ठीक है। और ये जो कैंडल बना है काफ़ी छोटा कैंडल है, मतलब यहाँ पे मोमेंटम नहीं है, ना बायर्स की तरफ से मोमेंटम है ना सेलर्स की तरफ से मोमेंटम है। तो अगर बायर सेलर्स की तरफ से मोमेंटम नहीं है और कोई भी यहाँ पे आके लीड लेता है, मान लेते हैं इसको अपना ये हाई ब्रेक करके ऊपर की ओर निकलता है इस तरीके से, तो यहाँ पे बायर्स का लीड हो जाएगा। तो उस केस में क्या होगा, एक ऊपर की ओर हम लोग को मोमेंटम देखने को मिलेगा। वो मोमेंटम कितना जाएगा, तो इन दोनों कैंडल्स का अगर ये, ये लेवल देखेंगे, ये लेवल कितना है मैं आपको बता देता हूँ। ये लेवल लगभग लगभग 2690 के आसपास का है और 2600 का ये 10 रुपये का हम लोग यहाँ पे स्पेस रखेंगे, इतना ये ऊपर की ओर नीचे जा सकता है 2700 से लेके 2690 तक। तो इस चीज़ों को हम लोग यहाँ पे ध्यान रखेंगे अगर ऊपर की ओर कोई भी यहाँ पे ऊपर की ओर निकलता है तो। प्लस यहाँ पे अगर जो पैटर्न अगर हम लोग यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं तो यहाँ पे बिल्कुल इस टाइप का कुछ पैटर्न बनना चाहिए। ये ऊपर गया, नीचे आया, फ्लैग पैटर्न बनाया, फिर ऊपर जर्नी कंटिन्यू किया। इन केस, इन केस अगर यहाँ पे डब्ल्यू टाइप पैटर्न बन के फिर से गिरावट होती है तो हम जैसे कि नीचे वाले लेवल जो सोच रहे थे, ये नीचे वाले लेवल का फिर एक्सपेक्टेशन हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। और यहाँ पे अगर लो भी ब्रेक करता है तो जो अभी हमने लेवल्स यहाँ पे बात किया नीचे 2600 के आसपास, ठीक है, इन लेवल्स को हम लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं नीचे की ओर, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये, ये, ये अपना बिहेवियर दिखा सकता है, इस तरीके से इसका प्राइस एक्शन पैटर्न बन सकता है। और इस कैंडल से हम लोग को कुछ ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा है। चार्ट जूम आउट भी करेंगे तो सपोर्ट के आसपास है, सारी चीज़ें ऑलरेडी हमने डिस्कस करके रखी हैं, इंपॉर्टेंट लेवल्स मैंने आपको बता दिया है। ऊपर किसी भी केस में अगर मान, मान लेते हैं यहाँ पे हाई गैप अप ओपन हो गया 2700 के आसपास, तो एक बाइंग हैपनिंग हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि ऑलरेडी ये सेलर्स थे, यहाँ पे सेल करके गए हैं, पैसे बनाए हैं, यहाँ पे हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग हुई हो, किसी का कोई भी डिसीजन नहीं है। इन केस यहाँ पे ऊपर जाता है तो सपोर्ट के पास में है, देख रहे हैं सपोर्ट के पास में हो सकता है थोड़ा नीचे आके फिर ऊपर क्यों निकल जाए और यहाँ पे एक रेंज बन जाएगा और इस रेंज की वजह से ये ऊपर हंड्रेड रुपीज़ मतलब 2750 के आसपास है तो 2800 वाला अपना पहला टारगेट अचीव हो जाएगा और बायर्स की पूरी कोशिश होगी कि उसकी ऊपर जाके कहीं पे क्लोजिंग दे, तो twenty seven, twenty eight hundred forty के आसपास हम लोग को फिर क्लोजिंग मिल सकती है, ठीक है। वैसे यहाँ पे कोई भी बाइंग हैपनिंग मुझे बहुत स्ट्रांग नजर नहीं आ रही है, लेकिन अगर एक दो दिन बाद एक दो ग्रीन कैंडल बन जाते हैं उसके बाद ऊपर जाता है तो जा सकता है। तो इस चीज़ को हम लोग यहाँ पे ध्यान देंगे। और नीचे की ओर तो ऑलरेडी हमने बात करके रखा है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे अब चलते हैं।
एंड 15 मिनट टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं। आप कमेंट करते रहिए, करते रहा करिए, आपके कमेंट पढ़ के मुझे काफ़ी अच्छा महसूस होता है। बस आप यही मत पूछा करिए कि 2700 का कॉल ऑप्शन ले लिया है तो मैं अब क्या करूँ, निकल जाऊँ या और ऐड करूँ, क्योंकि देखिए एक्चुअली क्या है, इन रियलिटी मुझे नहीं पता आप किस चीज़ को देख के, किस सिस्टम की हिसाब से आप उस चीज़ में गए हैं, ठीक है। आपने पोजीशन किस वजह से बनाया वो मुझे पता नहीं है। जब तक मुझे डिटेल पता नहीं रहेगा कि आप किस तरीके से कोई भी पोजीशन बना के रखे हुए हैं, होल्ड किए हुए हैं, तब तक मैं आपको कुछ बता नहीं सकता। मुझे नहीं पता आपका एसएल क्या है, आपकी रिस्क एपेटाइट क्या है, इसीलिए मैं ऐसे किसी भी कमेंट का यहाँ पे आंसर नहीं दे पाता हूँ, ठीक है, उसके लिए क्षमा करिएगा। अभी हम लोग देखते हैं, अभी यहाँ पे देखेंगे 15 मिनट से क्या दिख रहा है हम लोग को, 15 मिनट पे कंटिन्यूअसली एक गिरावट दिख रहा है, ठीक है। और एक चीज़ हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे, ये सारे पॉइंट आप नोट करके रखिएगा, ये कभी अपने हाई को ब्रेक नहीं किया है। तो जब तक ये अपने हाई को यहाँ पे ब्रेक नहीं कर रहा है, ठीक है, तो तक ये ऊपर जाने की इसकी प्रोबेबिलिटी लो है। प्लस एक चीज़ की हम लोग को यहाँ पे थोड़ा सा स्ट्रांगनेस मिलेगा बायर्स को कि बहुत बहुत टाइम से लगभग लगभग दिसंबर का जब से स्टार्टिंग हुआ है तब से गिर रहा है और अपने हाई को ब्रेक नहीं किया है। तो अगर एक बार अपने हाई को ब्रेक करता है तो ये जितना रैली किया है, अगर देखेंगे ये लेवल एक रेजिस्टेंस का लेवल दिख रहा होगा 2680 का 15 मिनट पे, उसके पहले 2660 का, तो ये 20 20 रुपीज़ करके ऊपर जा सकता है। और अराउंड 2700 के बाद अगर ऊपर निकलता है तो 2700 के बाद ये जाके 15 मिनट की बात कर रहा हूँ स्पेशली, यहाँ पे इसको रुकावट मिल सकती है। मतलब इन 20 पे भी रुकावट मिलेगी, लेकिन छोटी-छोटी रुकावट होंगी, लेकिन 2700 के बाद थोड़ी बड़ी रुकावट मिल सकती है एंड उसके बाद ये फिर से ऊपर की ओर कंटिन्यू कर सकता है। तो ये चीज़ को हम लोग ध्यान रखेंगे। अगर स्टैंड लाइन का ब्रेकआउट होता है तो ऊपर की ओर हमें एक पुल पुल देखने को मिल सकता है, ऊपर की ओर इसको बायर्स ले जाने की यहाँ पे कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी एक सपोर्ट जोन के पास में है, बहुत दिनों से गिर रहा है, दो तीन चीज़ें 15 मिनट पे यहाँ पे एक साथ आ रही हैं, तो हो सकता है ये ऊपर की ओर यहाँ से निकले। तो इस बात का हम लोग ध्यान देखेंगे। शॉर्ट टर्म में ये ऊपर की ओर जा सकता है अगेन, लेकिन यहाँ पे ये पैटर्न बना के नीचे आता है तो फिर तेजी से नीचे गिर सकता है। लेकिन हम लोग को क्या करना है, हम लोग को सिर्फ प्राइस एक्शन पैटर्न यहाँ पे देखना है। अगर यहाँ पे गया, ठीक है, फिर यहाँ पे प्राइस एक्शन पैटर्न बना रहा है तो हमारा एसएल जो होना चाहिए यहाँ ट्रेल हो जाना चाहिए, क्योंकि अगर उसको ऊपर जाना है तो ऊपर चले जाएगा, लेकिन अगर यहाँ से इसको ब्रेक करता है तो फिर से इसी प्राइस पे आ जाना चाहिए, आ जाएगा। इसकी वजह से हम लोग अपना एसएल ट्रेल करेंगे ताकि कुछ ना कुछ हम लोग घर लेके जा सकें। अब चलिए इंपॉर्टेंट लेवल्स और की बात कर बात कर लेते हैं कि मंडे को इसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या हमारी तरफ से हो सकते हैं और ये क्या दिखाएगा। तो मुझे कहीं ना कहीं ये सपोर्ट के आसपास नज़र आ रहा है, तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, तो इसको 596 ब्रेक करने दीजिए। अगर ये 596 ब्रेक करता है दोस्तों तो ये नीचे की ओर गिरेगा। पहला टारगेट होना चाहिए हमारा नीचे की ओर, पहला इंपॉर्टेंट लेवल जो है नीचे की ओर वो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड एटी के आसपास, क्योंकि इसका जो भी आप प्राइस एक्शन पैटर्न ऑब्जर्व करेंगे तो ये ट्वेंटी रुपीज़ के रेंज में है, ठीक है। तो 2582 के आसपास का पहला टारगेट हम लोग यहाँ पे रखेंगे एंड नीचे की ओर सेकंड टारगेट मैं नहीं देना चाह रहा हूँ। इसके पीछे सिर्फ एक ही रीज़न है क्योंकि बहुत ऊपर से नीचे की ओर गिर रहा है। यहाँ पे इसने एक रेंज बनाया था लेकिन उस रेंज का one is to two already दे चुका है, तो इसलिए मुझे अभी बहुत ज़्यादा नीचे जाने की इसकी प्रॉबिलिटी अभी के लिए फ़िलहाल कम लग रही है। ये ऊपर जाके फिर से आएगा तो फिर से हम लोग देखा जाएगा। ऊपर की ओर बात करेंगे तो ऊपर की ओर ये वाला जो कैंडल है, ठीक है, आ, ये वाला कैंडल अगर ब्रेक होता है तो चार कैंडल हैं, चारों का हाई अगर ब्रेक होता है तो ऊपर की ओर मोमेंटम देखने को मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे फिर हमारे टारगेट छोटे हो जाएंगे अगर, अगर इस हिसाब से हम लोग देखेंगे। चलिए 2600 अगर 12 का ब्रेकआउट होता है तो हम लोग ऊपर की ओर जो पहला लेवल देख सकते हैं 2618 का देख सकते हैं एंड जो सेकंड टारगेट हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं वो 2624 के आसपास का देख सकते हैं। कोई भी डिसीजन लें उसके पहले अपनी एनालिसिस कर जरूर कर लें, रिस्क एनालिसिस कर लें, मनी मैनेजमेंट कर लें, उसके बाद ही कोई भी डिसीजन लें। एंड वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। Thank you for watching this video and thank you for your time.